यह अच्छी बात है क्योंकि वन नेशन वन एलेक्शन होगा तो टाइम लेस कंज्यूम होगा तो यह एक अच्छी इनिशेटिव ली गई है मोदी जी के द्वारा तो आइ तिंक इट विल बेटर फोर आर नेशन मोदी जी देश के लिए अच्छा काम कर रहा है हान जी बिलकुर अच्छा कर रहे हैं राममंदिर बनवाया और भी बहुत सारे ऐसे पॉलिटिकल एसपेक्ट्स हैं जो कि उन्होंने अच्छे किया है अरजाल जो चार-फास साल में चुना होते हैं कि उनको पैसे पचेगा और बार बार चुना होने से नोटा फाइदा भी मिलेगा लोगों को अरप कुछ नुकसान होते है कोई अपनी इस भात दी और कोई अपना परचार वरते हैं तो असमें भी पैसे लगता है कुछ किया है उन्हें अकेले ने किया है सभी लोगों के लिए वह अपना को अपना सभी त्याग कर हमें हमारे लिए कर रहे हैं देश के लिए कर रहे हैं क्या मोदी आने वाले समय में भी आएंगे आएंगे जरूर आना ही पड़ेगा उनको कि ये तो देश के लिए फाइदा ही है चुना आप में इतने सारे पैसे खरच होते हैं अगर एक बार में होएगा तो कुछ तो बच सबासे गई ठीक है और बागी काम करने के लिए टाइम मिलेगा नेता लोगों को जो भी चुने हुए आएंगे शरकार मेरे सारे फैमिली मेंबर्स बोलो या मेरे एरिया में सब ही लोग मोदी जी के बहुत सपोर्टर हैं तो कि अभी तक हमने जितने भी हमारे प्रैम मिनिस्टर बोले या चीफ मिनिस्टर जो भी आएं हैं अभी तक हमने जितना विकास देखा है दिल्ली में मोदी जी के कारण बहुत ज़ादा देखा है दिली मम रहते हैं लेकिन हम स्टिल केजरिवाल को सपोर्ट नहीं करते हैं हम मोदी जी के खूप सपोर्टर हैं और उनका जो भी डिसीजन या को भी योजना अगर वो लागू करते हैं वो हमेशा ही देश के हित्म होता है ये डिसीजन कितना फायदेमंद होगा? ये भी बहुत फायदेमंद होगा, मुझे पता है, क्योंकि मोदी जी पम पूरा बिलीव करते हैं, ये भी कहीं न कहीं आगे जाके हमारे देश को ग्रोव ही करेगा तो देश के लिए मोदी जी अच्छा काम कर रहे हैं? हाँ, मोदी जी ही अच्छा कर रहे हैं, और वो ही करेंगे और आने वाले चुनाव में भी वही जीतेंगे, मोदी जी ही अच्छा कर रहे हैं इसको देश से काफी फाइदा होगा, इससे यह होगा कि टाइम की बज़त होगी और पैसे की बज़त होगी, और ये अच्छा है निन्ने, बढ़े निन्ने है, वो सही रहेगा, जो कारी कर रहे है, बढ़िया कर रहे हैं, एकदम 110% सही कर रहे हैं